हेलो बच्चों, welcome to JEE T POINT। JEE T POINT में आपको बहुत बहुत स्वागत, स्वागत है। तो अब तक के लेक्चर में हम लोग HC Verma बुक से कर रहे थे, अ, Rotational Motion. तो वन टू सिक्सटी क्वेश्चन उनके एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कर लिए थे। आज है बारी क्वेश्चन नंबर 61 से। तो आ जाइए बिना देर किए क्वेश्चन नंबर 61 से स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि सब, अ, suppose the particle of the previous problem, previous problem में क्या हुआ था बच्चों, एक ऐसा था, एक रॉड है, उसका मास लेट एम कर लेते हैं और यहां से इसका मास एम है और ऐसे इसको आ रहा था और ऐसे ऐसे यहां से इसको हीट कर रहा है ऐसा। तो, अ, हमें से पूछा जा रहा है कि, अ, तो ये प्रीवियस प्रॉब्लम का हाल चाल था। अब आइए पढ़ते हैं। Suppose the particle of the previous problem of a mass m and speed u before collision and it is stick to the rod after the collision. आया, टक्कर मारा और उसी के साथ चिपक गया। कह रहा कि और वहां पर पिछले क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 60 जो था, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 60 यहीं पर है, हाँ, उसमें क्या था कि उसका यूनिफॉर्म रॉड है, उसका लेंथ एल है और वहां पर इलास्टिक कोलिजन था कुछ ऐसा, ये इलास्टिक कोलिजन था और यहां पर ऐसा है। तो पिछले क्वेश्चन से ये मतलब था उसका। तो फिर कहा जा रहा है कि the rod of mass m, the find of find the food, नहीं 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 नहीं, find the velocity of the centre of mass C of the system constituting the rod plus the particle. तो उसका हमें बताना होगा कि सेंटर ऑफ मास इन दोनों का सिस्टम के साथ, अ, मतलब मास एम और इसका मास एम है। तो जब ये मूव कर रहा होगा तो वर्चुअली तो रेस्ट में है, लेकिन ये भी तो मूव कर रहा होगा। अगर उसका रिलेटिव मोशन देखा जाए कि ये अगर इधर से आ रहा होगा तो इसको क्या लग रहा होगा कि इसके सामने, इसके पास आ रहा होगा। तो रिलेटिव का खेल है, मैं वर्ड का खेल है केवल। Find the velocity of the particle with the respect to C before the collision. Find the velocity of the rod with respect to, uh, C before the collision and find the angular momentum of the particle and the rod about the center of mass C before the collision. Find the moment of inertia of, uh, the system about the vertical axis through the center of mass C after the collision and find the velocity of the center of mass C and angular velocity of the system about the center of mass after the collision. तो इसमें बहुत सारी चीजें निकालना है, तो आइए एक एक करके देखते हैं। इसमें क्या होगा कि इसका बच्चों, इस रॉड का मास अगर m है और इसका लेंथ L गिवन है, तो इसका सेंटर ऑफ मास कहीं यहां पर होगा, अगर L है तो बिल्कुल उसके सेंटर पे, और इसका मास m है, तो ये तो पॉइंट ऑब्जेक्ट है। तो इन दोनों का अगर लाइन ज्वाइनिंग अगर देखेंगे यहां से आप, तो सेंटर ऑफ मास कहीं यहीं पर होगा C, और इसके पास v वेलोसिटी है, वो रेस्ट में है। तो v सेंटर ऑफ मास के लिए हम लोग क्या जानते थे, मतलब सेंटर ऑफ मास का जो होता था उसका क्या होगा, तो m इंटू यू कर लीजिए, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है, थोड़ा सा इसका विड्थ बढ़ा देते हैं, m इंटू यू है प्लस मास m इंटू शून्य अपॉन m प्लस m। तो सेंटर ऑफ मास का जो वेलोसिटी सिस्टम के लिए जो निकल कर आया, ऐसा कुछ आया, V C equal to m into U upon m plus capital M, ऐसा होगा। ठीक, तो एक पार्ट का तो आंसर आ गया, find the velocity of the centre of mass C system constituting the rod plus particle, a particle plus rod, तो इसका सेंटर ऑफ मास सिस्टम का क्या होगा, तो इतना होगा। फिर करा find the velocity of the particle with, find the velocity of the particle with respect to C before the collision. तो ऐसा लिखे, लिखने वाला हमने सीखा था, find the particle with respect to C, तो वेक्टर से हमने सीखा था ना, पी माइनस सी, ऐसा। तो पार्टिकल का वेलोसिटी कितना था, अभी u है, और इसका c का वैल्यू कितना आया है, m into u plus m plus small m। इसको सॉल्व करेंगे आप तो m plus स्मॉल m तो रहेगा, capital M U plus small m u minus m u, तो m u m u cancel हो जाएगा, ऐसा कुछ होगा, capital M U upon M plus M, तो ये आपका पार्टिकल का, आ, वेलोसिटी आ जाएगा। ठीक है, अब उसके दूसरे पार्ट में क्या पूछा, find the velocity of the rod with respect to C. तो रॉड तो बेचारा ऑलरेडी शांत है, कुछ उसका मूवमेंट है नहीं, तो फाइंड द वेलोसिटी ऑफ इसका ये पार्ट, ये ए पार्ट के लिए था बच्चों, और ये आपका बी पार्ट के लिए। सी पार्ट के लिए आ जाइए यहाँ पर कर लेते हैं। सी पार्ट के लिए क्या था कि फाइंड द सी पार्ट के लिए find the rod with respect to C, C part ही है, तो इसमें velocity of rod minus velocity of C, तो रॉड का हो गया जीरो और सी का M U upon M plus M, तो कितना हो गया M U upon M plus M, तो velocity of rod with respect to C, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो minus M U upon M plus M, तो ये आपका यहां से मिला बी ए बी सी। ठीक है, अब उसमें, अ, ए बी सी पार्ट के लिए और फिर इसमें डी पार्ट करा, find angular momentum of the particle and the rod, uh, about the centre of mass, uh, centre of mass and, uh, C before the collision. मतलब रॉड का उसके अबाउट सी के अबाउट क्या होगा और, uh, दूसरा उसके, uh, पार्टिकल का क्या होगा। तो ठीक है, इसमें डी पार्ट के लिए यहाँ पर फिगर आउट कर लेते हैं ऐसा, और यहाँ से एम यू आ रहा होगा सी का, यहाँ पर ऐसा है बिफोर द कोलिजन ऐसा कह रहा है, तो ठीक है, और यहाँ पर रॉड का सेंटर होगा। तो बिफोर द कोलिजन उन सबों का कितना आएगा, तो यहाँ पर m इंटू मतलब वेलोसिटी, जैसे angular momentum of, uh, पार्टिकल अगर देखें तो मास p, m तो m ही है, velocity of, sorry, velocity of the particle with respect to C ऐसा, और वहाँ से आपका ये डिस्टेंस होगा। तो डिस्टेंस के लिए वहाँ पर देखना पड़ेगा, क्योंकि हम angular momentum के लिए ही जानते थे ना, m into v into perpendicular distance from here to here ऐसा। तो अब सोचिए कि रॉड जब यहाँ पर कहीं होगा, ये चीज यहाँ पर कहीं आएगा रॉड ऐसा, क्योंकि उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस से मतलब है, तो उसको लाने के लिए आपको, अ, मतलब कि आर फ्रॉम द सी, मतलब ये डिस्टेंस चाहिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो उसको लाने के लिए आपको आप ऐसा कर सकते हैं कि m इंटू इसका सेंटर यहाँ पर है एल बाई टू पर है, तो आप, अ, ऐसा कर लीजिए कि m one into x one equal to capital M into x two, और x one plus x two का जो वैल्यू होगा कहीं इसी में होगा ना, यहाँ से यहाँ तक देखिए एल बाई टू है इसका दोनों का जो सेंटर है, तो इन दोनों का एल बाई टू आएगा। तो वहाँ से जब आप इसको सॉल्व करेंगे एम वन के लिए, हम्म, तो ठीक है, तो एक्स वन का जो वैल्यू आएगा कुछ आपका capital M into L by two plus यही होता था एम प्लस एम, और एक्स टू का वैल्यू जो होगा m into L by two into, uh, small m into M plus capital M. ठीक है, तो उसका वैल्यू अगर वहाँ पर पुट किया जाए तो हमें क्या मिलेगा, m into M U upon M plus M ऐसा। इसका v का particle with respect to particle का है, तो पार्टिकल के लिए कैपिटल एम रखना पड़ेगा, एम प्लस एम, और वहाँ से अगर देखेंगे एक्स वन मतलब ये डिस्टेंस उसको जो चाहिए होगा, तो capital M into L by two M plus M. तो इसको आप देखेंगे तो M square into M into U upon M plus M का होल स्क्वायर इंटू टू, ऐसा होगा angular momentum of particle with respect to C. तो सिंपल जो कॉन्सेप्ट था एम इंटू पार्टिकल का velocity with respect to C और वहाँ से आर का डिस्टेंस कितना होगा। ठीक है बच्चों, तो इसको आप चाहे तो नोट डाउन कर सकते हैं।
ठीक है बच्चों, तो ये तो हो गया। अब आइए इसका पार्टिकल का जैसे निकाला वैसे हम, अ, रॉड का निकाल सकते हैं। Angular momentum of rod with respect to C निकालना है। यहाँ पे लिख भी देता हूँ, angular momentum of rod with respect to C. तो वहां पर भी mass capital M, velocity of rod with respect to C into R centre of mass उसके लिए, तो एम के लिए तो एम हो गया, वी आर सी उसके लिए minus M into U upon capital M plus M, यही था। और अभी ये सेंटर ऑफ मास वाला निकाला था हमने, रॉड की तरफ से है तो M into L by two upon M plus M. इस चीज़ को आप यहाँ से देख भी सकते हैं कि जो उसका value centre of mass X two का आया था, M small M L by two upon M into M, ये इसकी बात कर रहा था जो पीछे डेटा लिया है। तो इसमें जब आप करेंगे तो M into magnitude angular momentum का डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं है, तो M square L two into M plus small M. तो ये तो बच्चों आ गया angular momentum of rod with respect to point C. ये बात आपको समझ में आया होगा, आया होगा तो लिख सकते हैं इसको। फिर दूसरा इसके बाद क्या पूछा है क्वेश्चन में कि ई पार्ट में find moment of inertia of M of the system about the vertical axis through the centre of mass C after the collision. After the collision के बाद उसका क्या होगा? तो देखिए आफ्टर द कोलिजन के बाद तो बच्चों ये इसमें जैसा बोला है कि स्टिक कर गया है ना ये चीज, जैसे सेंटर ऑफ मास इसका कहीं यहाँ पर होगा एल बाई टू और यहाँ पर जब इस, और दूसरा वाला मास यहाँ पर आया तो सेंटर ऑफ मास यहाँ से अगर एक्स वन है और यहाँ पर एक्स टू है, जो पीछे वाले क्वेश्चन में निकाला है, तो पूछ रहा है कि moment of inertia of the system पूछ रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि ई पार्ट के लिए कि moment of inertia of अगर पार्टिकल के लिए अगर देखेंगे तो कितना होगा इस सेंटर ऑफ मास के अबाउट, यही पूछा है कि जहां पर वो स्टिक कर रहा है। क्वेश्चन में बोल रखा है कि find the moment of inertia of the system about the vertical axis passes through the centre of mass C after the collision. तो आफ्टर द कोलिजन के बाद इसका जो सेंटर ऑफ मास होगा वो यहीं पर रहेगा, तो इसके अबाउट निकालना है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा m into X one square, तो एम इंटू एक्स वन का वैल्यू कितना था capital M into L by two upon M plus small M का स्क्वायर। तो इसको अगर आप करेंगे तो M into capital M square upon four times of M plus M का स्क्वायर इंटू एल स्क्वायर, ऐसा था पार्टिकल का।
ऐसा। अब रॉड के लिए अगर आप देखेंगे तो सेंटर ऑफ मास सी के अबाउट, तो यहाँ से x2 का वैल्यू होगा, यहाँ से सेंटर से ये x2 का वैल्यू गिवन है, तो मैं यहीं पे लिख देता हूँ, बाकी वर्किंग आगे दिखाऊंगा। ये रॉड के लिए है, m इंटू अगर पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाए तो यहाँ से इसके अबाउट कितना होता है, मतलब कि दो एक्स हो गए कि इस, मतलब इसके अबाउट हमें चाहिए परपेंडिकुलरली, और यहाँ पर रॉड के, रॉड का जो होता है वो कितना होता है बच्चों, M L square by twelve, उसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट, तो M L square by twelve plus वहां से एम इंटू एक्स टू का स्क्वायर, तो एक्स टू कितना था, small m into L by two upon capital mass M का होल स्क्वायर, ऐसा। तो और बाकी उस सिस्टम के लिए करेंगे तो I P plus I rod वहां पर लगाना पड़ेगा, तो इसको पहले रिजॉल्व कर लिया जाए। M L square by twelve plus rod का M into M square L square by four M plus small M का होल स्क्वायर, यही होगा वहां से। <coughs> पूरे सिस्टम का चाहिए तो यहाँ पर रॉड प्लस पार्टिकल के लिए होगा, तो रॉड के लिए तो ये ऐसा ही हो गया, M L square by twelve plus M upon four M plus M का whole square into M square into L square. Particle के लिए क्या लाया था बच्चों, small m into capital M square over L square upon four M plus M का होल स्क्वायर, ऐसा। तो इन दोनों को अगर जोड़, अगर आप देख रहे होंगे कि फोर एम एल इसका स्क्वायर कॉमन है और वहां से देखेंगे तो स्मॉल एम और कैपिटल एम एक कॉमन ले ले तो एम प्लस एम बचेगा। मतलब इसी को आगे अगर आप सॉल्व करते हुए अगर आप देखेंगे इसको तो एम एल स्क्वायर बाई मैं आगे ऊपर की तरफ लिख दे रहा हूँ, M L square by twelve तो है ही है, अगर इन दोनों में एम और कैपिटल एम कॉमन ले लेंगे इंटू एल स्क्वायर तो यहाँ से आपको एम प्लस एम मिलेगा upon four times of M plus M का होल स्क्वायर। इन दोनों को अगर रिजॉल्व करेंगे तो ऐसा आपको मिलेगा, तो वहां से एक आपको कैंसिल होते हुए दिखाई पड़ेगा, बाकी का M L square by twelve upon M plus M L square upon four times of M plus M आएगा। अब इसको अगर आप देख लीजिए ट्वेल्व एम प्लस एम ऐसा होगा, एल स्क्वायर तो बाहर ही बिल्कुल रख लीजिए, ऐसा होगा, और यहाँ से ट्वेल्व है तो एम इंटू और यहाँ पर फोर है तो three times of M plus M मिलेगा, प्लस और उसको दूसरे साइड में करेंगे तो यहाँ से थ्री M plus M ऐसा होगा। तो उसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको जितना आना होगा वहाँ से मिल जाएगा। तो उसमें क्या करिए कि कैपिटल एम को कॉमन ले लीजिए, मतलब कैपिटल थ्री एम को कॉमन ले लीजिए। तो यहाँ से कितना मिलेगा, एम प्लस स्मॉल एम और प्लस एम, तो capital M plus four M upon twelve times of M plus M. तो ये थ्री से फोर कैंसिल हो जाएगा, ऑफ कोर्स एल स्क्वायर होगा। तो यहाँ से आप देखेंगे तो M into M into four M upon four times of M plus M into L square. तो ऐसा आएगा बच्चों। आप पूरा उसको वर्किंग अगर देखेंगे तो आपको वहाँ से मिल, मिलते हुए नजर आएगा। इसको आप लोग नोट डाउन करना है तो कर सकते हैं। यहाँ से आईपी यहाँ को कर लीजिए ऐसा, और फिर उसके बाद इसको ऐसा लिख लीजिए। ठीक है, एक यहाँ पर आ, करते समय एलसीएम लेते समय M L square by twelve M plus M four M M है, तो ये थ्री ओमिट कर दीजिए बच्चों, ये थ्री नहीं है तो ये कैंसिल नहीं होगा, बाकी का वो ट्वेल्व उसके आंसर में रिफ्लेक्ट करेगा। तो एक्चुअल में वन बाई ट्वेल्व ही है। तो इस आ, को एलसीएम लेते समय का वो ओमिट करके M L square by twelve ही इसको समझिए। ठीक है, अब आ जाते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा था कि फाइंड, कह रहा कि जो एफ पार्ट है, find the velocity of the centre of mass C and angular velocity of the system about the centre of mass after the collision. तो ठीक है, तो उसका आफ्टर द कोलिजन के बाद कितना होगा, तो सेंटर ऑफ मास तो बच्चों इतना ही रहेगा जो यहाँ पर लिखा है ना पहला वाला पार्ट, ये पार्ट का तो आंसर वो हो गया। दूसरा पार्ट जो पूछा है वो महत्वपूर्ण है, उसमें कह रहा है कि find the velocity of the, तो उस सिस्टम का find the velocity of the centre of mass of C and angular velocity of the system about the centre of mass after the collision. या तो angular momentum कंजर्व करा दे या हम काइनेटिक रोटेशन एनर्जी को भी कंजर्व करा के उसको लेकर आ सकते हैं। तो यहीं पे कर दे रहा हूँ, वो थोड़ा और पीछे होते जा रहा है ब्लैक बोर्ड पे। तो उसमें क्या करिए, आपको इक्वेशन मैं बता देता हूँ और वो फटाफट निकल कर आ जाएगा। देखिए angular momentum इनिशियल तो हमने निकाल रखा है और फाइनल क्या होगा, तो angular momentum of rod निकाला है और angular momentum of particle with respect to C, और जो फाइनल angular momentum होगा तो उसमें moment of inertia I one into omega, क्योंकि घूम तो रहा होगा, दोनों चिपक गया है ना रॉड उसके साथ ऐसे, ऐसा हो गया है, यहाँ पर स्टिक कर गया एम और इसके अबाउट ऐसा वो घूम रहा है, इसके अबाउट ऐसा घूम रहा है। तो angular momentum इनिशियल मतलब या तो रॉड के लिए कह लीजिए और प्लस पार्टिकल के लिए कह लीजिए ओमेगा। तो सारा वैल्यू हमारे पास है। रॉड का अगर moment of inertia अगर देखेंगे तो कितना था बच्चों, अगर याद नहीं है तो पीछे जाकर इसको देखिएगा। पार्टिकल का ये भी हमने निकाल रखा है, ये दोनों बातें कह रहा हूं। L R M M square upon this, यहाँ पर स्क्वायर लगाना भूल गया क्या, स्क्वायर, चलिए एक वो भी सही हो गया। रॉड का ये है और पार्टिकल का ये ऐसा है, तो moment of inertia है। तो मैं इसका डेटा ले लेता हूँ कि उसको लिखने में आसानी होगा। तो इसमें देखिए जैसे कि moment of inertia of rod के लिए अगर देखें तो moment of inertia नहीं, इसका ये आ, क्या कहते हैं angular momentum, तो m square plus m V L upon two times of m plus m का होल स्क्वायर प्लस दूसरा अगर करेंगे तो m into m square V L upon two times of m plus m square. ये तो इसका इनिशियल वाला हो गया, इनिशियल के लिए जो था। फाइनल के लिए I R plus I P उस सिस्टम का अबाउट का अभी अभी ये निकाला था, जो उसमें कुछ एक फोर एलसीएम लेने में छूट गया था, m into capital M plus four m into twelve times of m plus m into L square into omega. तो इस ओमेगा के लिए हमें सॉल्व करना है, तो बाकी का वो आसानी से आपको मिल जाएगा। तो उसमें आप देखेंगे तो बहुत आसानी से आ, जैसे कि टू हुआ, टू हुआ, एम एम एक कैंसिल, यहाँ से ये पूरा निकल जाएगा, और एल का एक वैल्यू है ये आपको निकल जाएगा ऐसा। तो फाइनली वो सब सॉल्व करते हुए जब आएंगे तो six M V upon M plus four m आएगा। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, इसी को जब सॉल्व करेंगे बाकी एलसीएम वगैरह आप लेंगे तो एम प्लस एम तो आपको फिर वहां से दिखाई पड़ ही रहा है, और वहां से भी हम देखते थे ना कि एम एम और वी को कॉमन लेंगे, ये वाला एम और कैपिटल एम और स्मॉल एम और वी को कॉमन लेंगे तो एम प्लस एम छूट जाएगा और वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो बेसिकली आपको मिला क्या है यहाँ से, एम प्लस एम वी यही मिला, और टू तो पहले सब कैंसिल हो चुके हैं, और यहाँ से टू कैंसिल होने के बाद यहाँ पर सिक्स बचा था, तो ये इधर आकर सिक्स आ जाएगा, और बाकी का बाकी का जो m इंटू, तो एक ए भी m से m कैंसिल हो जाएगा, तो m इंटू फोर एम बचेगा। तो ये आपका ओमेगा का वैल्यू आएगा बच्चों। कैपिटल M से कैपिटल M कैंसिल होगा तो six M V upon M, M plus four M, और एल एक के बचा हुआ था तो एल इधर आकर यहाँ से डिवाइड हो जाएगा वन बाई एल। तो ये आपका आंसर था लास्ट वाले पार्ट का। तो काफी लंबा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 61, जैसा मैंने बोला था कि आपको सीखने को इसमें ज्यादा मिलेगा। तो इंपॉर्टेंट पार्ट इसका क्या था बच्चों कि जो सेंटर ऑफ मास को डिकोड करना, बहुत लोग को क्या करते हैं कि उसको जाकर पहले हिट कराते हैं और वहां पर उनका आंसर आने में गड़बड़ी रहता है। तो जब वो हिट करने से पहले, कोलिजन होने से पहले उसका जो सेंटर ऑफ मास के अबाउट उसका, अ, वेलोसिटी था वो इंपॉर्टेंट था, जो लास्ट में वो पूछा भी था कि इसका क्या होगा, तो वो चीज आपको देखना होगा। ठीक है, अगर इसको लिखना है तो लास्ट वाला पार्ट है, लिख लीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे। ठीक है बच्चों, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Two a small ball A and B, the each of the mass m, joined rigidly by a light horizontal rod of length L. The rod is clamped at the center of the such a way that it's can, it can rotate freely about the vertical axis through the its center. मतलब कि कुछ ऐसा होगा, ये लाइट रॉड है, इसका मास m है और ये ऐसे कहीं रोटेट हो रहा होगा इस वर्टिकल एक्सिस के अबाउट। ओमेगा से क्वेश्चन में, अ, दे रखा है, ये पूरा सिस्टम ऐसा गोल रोटेट हो रहा होगा और पॉइंट मास है, लाइट रॉड है तो मतलब रॉड का कोई रोल नहीं है। The system is rotated with angular speed of, uh, omega about axis. Particle P of mass m kept rest stick to the ball A. एक पार्टिकल आता है यहाँ से और इसी के साथ स्टिक कर जाता है यहाँ पे, तो collide with it and find a new angular, uh, speed of the rod. तो देखिए वहां पर स्टिक का करके चुपचाप स्टिक कर जा रहा है, तो उसके चलते कोई torque प्रोड्यूस नहीं होगा उसमें, कोलाइडली, अ, मतलब उसमें आया और जो भी थोड़ा बहुत फ्रिक्शन के चलते हिल डुल हो रहा होगा तो इंटरनल है, तो उसके चलते कोई एक्सटर्नल torque प्रोड्यूस नहीं होगा। तो हम ये मानेंगे कि जो इनका, अ, जो इनका angular momentum है पहले और बाद में ये दोनों एक जैसे होंगे। तो L initial is equal to L final. एक बार फिर से बता देता हूँ क्या मैंने बोला कि L initial मतलब कि ओरिजिनली क्या हो रहा होगा कि दो अगर रॉड है और एम एम मास का है और घूम रहा है, तो जो भी उसका angular momentum होगा इसके अबाउट हम आसानी से इसको बता सकते हैं। तो उसका moment of inertia इस तरह वाले के लिए क्या होता था, रिड्यूस मास का हमने देखा था प्रोडक्ट बाय सम, तो m into m into M plus M into length का स्क्वायर, तो यहाँ से आपको मिलेगा M L square by two. तो ये तो moment of inertia की कहानी हुआ। तो एल इनिशियल इसके पास कितना है, आई इंटू ओमेगा, और यहाँ पर I dash into omega dash निकालना है, तो इसका M L square by two, इन दोनों मास के चलते ऐसा हो रहा है और ओमेगा से रोटेट कर रहा होगा और चुपके से आकर ये स्टिक कर गया। चुपके वर्ड इसलिए वो यूज किया कि मतलब कोई एक्सटर्नल नहीं लगा, कोई हो हल्ला नहीं मचाया कि आ रहा है, फोर्स लग रहा है वगैरह वगैरह, आया उसके साथ एम्बेडेड हो गया। तो ग्रेविटी वगैरह जो लग रहा होगा तो कैंसिल आउट कर रहा होगा नॉर्मल फोर्स mg से। तो उसके चलते मेरे कहने का मतलब है कि नेट torque प्रोड्यूस नहीं कर रहा। जब नेट torque प्रोड्यूस नहीं कर रहा, this is the ideal ground for the applying the conservation of angular momentum about the center of mass. So we can say that from this point, new moment of inertia about this is ml square by 2 plus ये तो था ही, और साथ में ये नया जो पार्टिकल आया उसके चलते कितना हो जाएगा, तो उसके चलते आपको देखेंगे कि m into L square by, मतलब L by two का होल स्क्वायर होगा तो L square by four ऐसा इंटू ओमेगा, ये चीज। तो आप जब करेंगे इसको सॉल्व तो m L square by two omega equal to, और यहाँ से one by two plus one by four, इस this thing become three by four M L square into omega. तो M L square M L square cancel हो जाएंगे और यहाँ से टू, तो ओमेगा का वैल्यू आपका आ जाएगा two by three omega, omega dash का वैल्यू मतलब इस फाइनल इसका जो स्पीड होगा कुछ इससे वो रोटेट करेगा। तो ये बात आपको समझ में आया होगा सिंपल angular momentum का, ठीक है। तो इसको नोट डाउन कर लो बच्चों। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें क्या कर रहा है कि two small ball A and B, each of the mass m are joined rigidly to the end of the light rod of the length L. The system is translates on a frictionless horizontal surface with velocity v naught. ठीक है, v naught velocity से ऐसा जा रहा है लाइट रॉड, रॉड का कोई मतलब नहीं है, वैसा ही क्वेश्चन जब उसमें आया था, the system translate on the frictionless horizontal surface with the velocity v naught in a direction of perpendicular to the rod. A particle P of mass m kept at rest on the surface stick to the ball A as the ball collide with it. आता है और रेस्ट में चला जाता है, ठीक। तो ऐसा सिचुएशन हो रहा है, तो हमसे पूछा जा रहा है find the linear speed of the ball A and B after the collision. B, the find the velocity of the center of mass C of the system A B and plus P, and C the angular speed of the system about C जहां पर वो हिट किया है After the collision, hit the light rod will exert the force on the ball B on the along the its length. तो उनके कहने का मतलब है कि भाई angular momentum को कंजर्व कराइए, जो रॉड के अबाउट हो भी रहा होगा तो उसके चलते इधर से मिला या इधर से मिला, तो दोनों एक दूसरे से कैंसिल आउट कर जाएँगे। तो ये पार्ट पे तो थोड़ा टेक्निकल है, उसको लेकर आएँगे। वो आफ्टर द हिट के बाद क्या करें, रॉड से कनेक्टेड है, मतलब ए से ए पर आया है ना वो, तो उसने क्या बोला है कि द एक पार्टिकल पी है, इसका भी मास एम है, kept at the rest on the surface stick to the ball A and ball collide it. यहाँ पर आकर स्टिक कर जा रहा है और फिर उसके बाद की कहानी बता रहा है कि आपको पूछ रहा है कि वी नॉट का, इसका ए मतलब पी का, ए का और बी का, सबका, या ए और बी का वेलोसिटी बताइए। तो उसको बताएँगे बच्चों। <coughs> सबसे पहले तो इसको बता ले कि जो बी वाला है, अच्छा इसमें क्या है कि फ्रिक्शनलेस सरफेस है तो कोई हिंज वगैरह नहीं है, तो जब वो कर रहा होगा या रफ सरफेस नहीं है तो इसका यहाँ मतलब पिछले वाले क्वेश्चन में क्या था, हिंज था, तो इसलिए हम उसका angular momentum कंजर्व नहीं करा सकते थे क्योंकि वहाँ पर एक्सटर्नल फोर्स मिल रहा था, यहाँ पर भी वो फोर्स मिल रहा है अलॉन्ग द प्लेन मिल रहा है जो कि वो दूसरे को कैंसिल आउट करेगा। तो सारे सरफेस रफ है, तो हम यहाँ पर इसका एंगुलर इसका मोमेंटम कंजर्व करा सकते हैं। बी पार्ट के लिए बता रहा हूं, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम अगर देखें तो m in m plus m into V naught, और तीसरे वाले इन सबों के लिए m plus m plus m तीनों का इंटू वी डैश या सेंटर ऑफ मास कह लीजिए, से इससे रोटेट कर रहा होगा। तो यहाँ से जब आप देखेंगे तो two by three V naught, एक पार्ट का तो आंसर आपको ये ऐसे मिल गया। अभी फिर उसके बाद कह रहा है कि the angular speed of the system about the C after the collision. तो हम ऐसा कर लेते हैं कि आफ्टर द कोलिजन के बाद एक कहीं पर इसका सेंटर ऑफ मास होगा बच्चों, मतलब इसका मास एम है, इसका मास टू एम है, तो ऑब्वियस सी बात है कि इसके पास इधर होगा और यहाँ पर ऐसा होगा। तो हम इसके लिए जानते थे टू एम इंटू इसका मास दोनों का टू एम है, टू एम इंटू मान लीजिए कि एक्स वन है और एक्स टू है, into x one equal to m into x two, और x one plus x two का जो वैल्यू होता है हो रहा है यहाँ पर एल है, तो <coughs> तो two x one equal to x two, तो एक्स टू इक्वल टू जब रखेंगे तो x one plus two x one equal to L, तो एक्स वन का वैल्यू हो जाएगा एल बाई थ्री, यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू हो गया एल बाई थ्री, और यहाँ से यहाँ तक का कितना हो गया टू एल बाई थ्री, जो सेंटर ऑफ मास के लिए।
तो पहले क्या था कि अगर इनिशियली अगर देखिए कि वी नॉट से दोनों जा रहे हैं तो इन दोनों का रिजिड वाला है तो मतलब स्लैक वगैरह नहीं हो रहा है, तो सीधा सीधा जा रहा है तो ट्रांसलेशनल मोशन होगा, यही होगा ना। आप तो टक्कर मारा उसके चलते वो रोटेट होंगे इसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट, या घूम रहा होगा कुछ ना कुछ, या मतलब जाकर टक्कर तो मतलब कोलाइड हुआ सीधा जाके चिपक गया <coughs> जो कि रेस्ट में था, तो उसका वैसे कोई रोल नहीं है। तो हम सेंटर ऑफ मास के अबाउट अगर इसका रोटेशन अगर देखें तो क्या हमें मिलेगा, या मतलब कि angular momentum कंजर्व वही करा दे सेंटर ऑफ मास के अबाउट। तो, तो इन दोनों के लिए m और m के लिए जो यहां से आ रहा है तो इसका कितना हो जाएगा टू एम यहां से, या अलग पेज पे अलग इसको लिख लिया जाए। Conservation of angular momentum about center of mass, ऐसा कर, कर रहे तो उसमें तो ये टू एम वाले जो ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे फिगर आपको बना के साथ साथ रख रहा हूं कि सेंटर ऑफ मास यहाँ से एल बाई थ्री पर है और यहाँ से इसका टू एल बाई थ्री पर है, ठीक है। और, और इसी के अबाउट कहीं रोटेट किया होगा सेंटर ऑफ मास के अबाउट, तो इसका angular momentum कंजर्व होगा तो L initial equal to L final. तो पहले क्या था कि ओरिजिनली ये जा रहे हैं ऐसे वी नॉट वी नॉट से, तो इसका मोशन कैसा है ट्रांसलेशनल, तो कोई घूमने उमने का तो है नहीं, और क्वेश्चन में मेंशन है रिजिड है ये, तो रिजिड है तो कहीं उसका घूमने का कोई मतलब है नहीं, तो जो इसका इनिशियल angular momentum होगा वो क्या होगा बच्चों, शून्य होगा, ठीक। फाइनली अब इसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट अगर देखें तो उससे अगर वो टक्कर लगाया है तो टू एम और वो रेस्ट में आया, आया यहां से चिपक गया और रेस्ट में रहा, तो फाइनली कितना होगा इन दोनों का, आ, यहां पर जो टू एम वाले जो मास है, तो बेसिकली इसका देखिए कि ये घुमाना चाह रहा होगा ऐसे, यहाँ पे जो लगा है ये वी नॉट से जा रहा तो ऐसे, और ये वाला घुमाना चाह रहा होगा अंदर इस पॉइंट के अबाउट, तो इसका जो angular momentum जो फाइनल वाला होगा, जो टू एम मास दोनों एक साथ स्टिक किए हैं, वो बाहर की तरफ होंगे और ये आपका अंदर की तरफ होगा, तो दोनों का angular momentum का साइन अपोजिट होगा एक दूसरे का, समझ में आया ना, क्योंकि इसका मास एम है और वी नॉट है, यहां से डिस्टेंस टू उतना है, तो ठीक है, तो ठीक है, तो टू एल बाई थ्री, हम्म। और ये वी सेंटर ऑफ मास अभी क्या निकाले थे इसका पिछले क्वेश्चन कितना था, two by three V naught, ठीक है, ठीक है। तो इसको अगर यहाँ पर इसके अबाउट अगर ले रहे थे कि, लेकिन इसमें ये दिक्कत है कि एल बाई थ्री है और तो क्यों ना हम सेंटर ऑफ मास के अबाउट ले लें। इसमें बोला है क्या कहीं किसके अबाउट चाहिए आपको, फाइंड द, हाँ सेंटर ऑफ, हाँ इसे कह रहा कि find the velocity of the centre of mass C of the system A B P and find angular speed of the system about C after the collision. तो ठीक है, तो यहाँ पर ये घूम तो रहा होगा, लेकिन ओमेगा का जो वैल्यू है, ऐसे तो उसमें ये भी तो उसी से जा रहा होगा, वी नॉट से ही जा रहा होगा, V naught V naught V naught. तो हम इसको ऐसा करें कि इसी के अबाउट क्यों ना ले लिया जाए इसमें, कि इसका सेंटर ऑफ मास कितने से जा रहा होगा, कुछ ऐसा two V naught by three से जा रहा होगा। हाँ, तो ऐसा हम करते हैं कि इसी के अबाउट ले लेते हैं, मतलब कि इसके सेंटर, मतलब कि घुमा भी होगा तो वहां से हमें मिल जाएगा। तो हम ऐसा करते हैं कि सभी का जो सेंटर ऑफ मास इसमें से होगा, तो एल इनिशियल तो जीरो है, तो हम इसमें ऐसा कर लेते हैं कि थ्री एम और into two V naught by three, और ये डिस्टेंस कितना होगा यहाँ से, एल बाई थ्री है, और मतलब एल बाई टू माइनस अगर एल बाई थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा, एल बाई सिक्स, ठीक, ये एल बाई सिक्स आ गया। तो इंटू यहाँ पर एट जो डिस्टेंस है एल बाई सिक्स कर लीजिए, और माइनस ऐसा करिए कि वो घूम रहा होगा तो अंदर बाहर वाले हैं, मतलब कि अगर वी नॉट से अगर सेंटर ऑफ मास इधर की तरफ जा रहा है तो इसका टेंडेंसी देखिए एंटी क्लॉकवाइज तो बाहर की तरफ होगा, और रोटेट कर रहा होगा तो आई ओमेगा, तो वहां पर उसका moment of inertia निकालना पड़ेगा बच्चों इसके अबाउट। तो वहां पर आप देखेंगे तो, अ, moment of inertia के लिए M L square by twelve plus उसमें अगर करेंगे तो कितना आ जाएगा आई ओमेगा जो फाइनली आएगा, तो M L square by twelve plus M L square by that distance is thirty six. तो इसको जब एलसीएम निकालेंगे तो थर्टी सिक्स, तो कितना हो जाएगा थ्री और one four, four M L square, तो कितना हो जाएगा M L square by six, sorry M L square by nine ना, सेंटर ऑफ मास के वो, ठीक है। तो एम, एल बाई सिक्स होगा तो एम एल स्क्वायर बाई नाइन, तो उसका वैल्यू अगर पुट किया जाए वहाँ पर, हम्म, तो वैल्यू पुट अगर करते हैं तो M L square sorry thirty six into omega, तो यहाँ से इसको देखेंगे तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और two V naught by three into L ही बचेगा। नहीं अभी तो कैंसिल भी हो गया वो, थ्री से थ्री तो टू we not भी कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बचेगा, टू से थ्री, तो यहाँ से V naught by three minus, और यहाँ से इसका वैल्यू हो जाएगा M L square by twelve, L C M अगर लेते हैं तो यही बना था एम एल स्क्वायर, मतलब कि थ्री और वन फोर, तो इक्वल टू, मतलब इसको जीरो ही मानिएगा यहाँ से, तो ये कितना हो जाएगा thirty six is three M L square plus M L square, तो V naught by L three equal to omega of course ये रहेगा, तो four M L square by thirty six equal to into omega, तो यहाँ से नाइन हुआ और एल से एल कैंसिल हुआ, तो, तो जो ओमेगा का वैल्यू है, अच्छा एम भी था, एम से एम को भी ख़त्म ही कर दीजिए, एम से एम, तो कितना हो जाएगा three V naught by L omega का वैल्यू, तो ऐसा मिलना चाहिए वी नॉट बाई टू। कुछ moment of inertia लेने में गड़बड़ी है इसके, ठीक है, तो इसमें कुछ लगता है moment of inertia निकालने में गड़बड़ी है, तो इसको यहाँ से हटा देते हैं। अभी ले रहे हैं तो वो सब कॉन्सेप्ट वाइज तो सही है, लेकिन इसको हटाते हैं एक बार फिर से आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मोमेंट ऑफ रुको पूरा हटा ही देता हूँ। देखिए इसमें क्या कर सकते हैं कि एल इनिशियल अगर जीरो है और एल फाइनल है तो zero equal to N final three M into Two by three V naught तो ये था इंटू इसके अबाउट ले रहे थे यहाँ से सेंटर ऑफ मास के अबाउट, कि सेंटर ऑफ मास उसका ये चल रहा होगा तो इसके सेंटर से, तो इसको ले लेते हैं कुछ L by three minus two by three M L square by three into omega. तो ओमेगा का वैल्यू थ्री से सॉरी एल बाई सिक्स होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस एल बाई सिक्स था ना, तो थ्री से थ्री कैंसिल हुआ, अपॉन थ्री हुआ, तो यहाँ से कितना हो जाएगा M V naught by L upon three is equal to two M L square by three. तो थ्री से थ्री कैंसिल हुआ, एम से एम कैंसिल हुआ, एक एल से, और ओमेगा यहाँ पर था, तो ओमेगा इक्वल टू आ जाएगा आपका कुछ V naught by two L. हाँ, तो ये आंसर है बच्चों आपका। वी नॉट वो moment of inertia लेने में गड़बड़ी हो रहा था, उसका वैल्यू होगा two M L square by three. ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर सकते हैं। देखिए, और इसमें अभी ए पार्ट इसका रुक रखा था, अब आ जाएगा। ओमेगा का वैल्यू अगर आया तो एक बार अब उससे वहां से मिल जाएगा। वो कैसे कि यहाँ पर एक फ्रेश फिगर ही तब बना लिया जाए, यहाँ से ऐसा कर लेते हैं कि मान लीजिए कि रॉड ऐसा घुमा होगा ये वाला, और ऐसा ये घूम रहा होगा, तो और एल बाई थ्री है, तो यहाँ से मान लीजिए कि टू एल बाई थ्री है और यहाँ से एल बाई थ्री है, तो किसी को भी बोल दीजिए, ए अगर बोल देते हैं इसको, बी इसको बोल देते हैं, हो सकता कि लेने में गड़बड़ी हो, ए या बी उसको बोला होगा। तो ओमेगा से अगर ये घूम रहा है अपने इसमें, तो हम इसका वेलोसिटी ऑफ ए ऐसे अगर अभी देखें कि अभी सेम उसके फ्रेम ऑफ मतलब रोटेशन वाले में वो क्या हो रहा होगा, तो वहां से omega into two L by three और ओमेगा का वैल्यू वी है by two L into two L by three, तो यहाँ से कितना आ गया वी नॉट बाई थ्री। और बी के लिए अगर देखते हैं तो omega into L by three, तो V naught by two L into L by three, तो एल से एल कैंसिल हो गया, तो वी नॉट बाई एल से एल, तो वी नॉट बाई सिक्स, हाँ ये सही है। तो ए और ए सॉरी ए स्मॉल बी है, ए रोटेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस में है, लेकिन एक्चुअल में सेंटर ऑफ मास आपका कैसे जा रहा है, two V naught by three से जा रहा है। तो वेलोसिटी ऑफ ए का अगर आप देखेंगे तो उसमें से कितना होगा two V naught by three, और उसी सेम डायरेक्शन में इसको भी घुमाना चाह रहा है, तो वहां से आपको मिलेगा वी नॉट बाई थ्री, तो इसका वैल्यू हो जाएगा वी नॉट। और बी के लिए अगर देखेंगे तो two V naught by three minus V naught by six, तो इसको अगर आप करेंगे तो फोर बाई सिक्स तो वी नॉट बाई टू आ जाएगा। तो ये बच्चों ए और बी का वेलोसिटी होगा। हो सकता है लिखने में होगा, ए और बी को आप देख लीजिएगा तो वी नॉट और वी नॉट बाई टू कैसे होगा, लेकिन इसी के आसपास की कहानी होगा कि अगर वो रोटेट कर रहा होगा तो रोटेशन का इसका स्पीड वी बाई थ्री है, तो एक में एक अपोजिट होगा, मतलब एक मान लीजिए कि ऐसा घूम रहा होगा उसका टेंजेंशियली और एक ऐसा होगा, तो रोटेशन उन दोनों का मतलब उसका डायरेक्शन अलग अलग होगा टेंजेंशियल वेलोसिटी से, या हाँ वैसा ही, तो आपको ये मिलेगा। ठीक है, तो ये तो क्वेश्चन हो गया, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, ए पार्ट है इस क्वेश्चन का। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें कह रहे हैं कि suppose the rod with the ball A and B is the previous problem is clamped at the centre in such a way that it rotate freely about the horizontal axis through the clamp. The system is kept at rest in a horizontal position. The particle P is the same mass m is dropped from the certain height h on the ball B. The particle collide with B and stick to it. Find the angular momentum and angular speed of the system just after the collision. तो देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या है कि इस तरह का इस बार कर दिया और ऐसे मान लीजिए तो एक ये बी वाला है और ये ए के लिए है, तो यहाँ से अगर वो गिर रहा है मास एम ऐसे सर्टेन हाइट एच से, तो इन दोनों के चलते तो पहले भी मतलब मैं angular momentum कंजर्व कराने की सोच रहा हूँ, तो एम जी एम जी डाउनवर्ड तो इधर भी लगेगा दोनों साइड में, तो एक इसके अबाउट इधर घुमाएगा और इसका इधर की तरफ होगा, तो एक बाहर की तरफ एक अंदर की तरफ, दोनों के चलते नेट torque तो जीरो होगा। हाँ, जो ये आ रहा होगा एम मास, तो इसके पास कुछ एम जी है और उसको वहां से डिस्टेंस देखा जाए यहाँ से यहाँ तक तो एल बाई टू होगा, तो torque जो मिल रहा होगा इसके चलते तो M G into L by two यही होता है। और जो इसका angular momentum होगा एल, या एक तरह से आप इंपल्स कह लीजिए, जे कह लीजिए, इंपल्स चेंज इन जो मोमेंटम होगा, angular momentum होगा, तो M G into L by two into suppose T time तक उसको लगा होगा, तो टाइम कितना लगा होगा उसको आने में वहां से यहां तक, तो h equal to half G T square से भी आप जा सकते हैं, तो टी का वैल्यू हो जाएगा under root two H over G. तो यहाँ से आप देखेंगे कि M G L by two under root two H over G ऐसा, तो उसमें से आप देखेंगे तो <coughs> सॉरी जो रूट जी है एक शिफ्ट हो जाएगा ऊपर की तरफ और M under root G H और टू जो नीचे की तरफ है तो रूट टू हो जाएगा into L, sorry, तो ये होगा। तो चेंज इन एंगुलर पहले कुछ नहीं था, अब कितना है, तो चेंज इन angular momentum यही है, तो बस होगा angular momentum इसका आफ्टर द कोलिजन। इनिशियल कुछ नहीं था, फाइनल अभी ये है। तो ये बात समझ में आया होगा। आप इसको ऐसे भी सोच सकते थे कि, अ, जो angular momentum इसके लिए मिलेगा तो उसके लिए मास m और वेलोसिटी v, तो v के लिए वो h हाइट से आ रहा, थर्ड इक्वेशन भी लगाएँगे तो under root two g h into L by two, L इसके सेंटर ऑफ मास के अबाउट अगर करेंगे तो, तो वही कहानी बनकर आएगा, m into under root g h into L over root two, ऐसा ये हमारा angular momentum के लिए होगा। ठीक है बच्चों, तो इसको आप यहाँ से चाहे तो नोट डाउन कर सकते हैं। अब उसका दूसरा जो पार्ट है वो पूछा है क्या हमसे कि, कि find angular momentum and angular speed of the system just after the collision. तो जस्ट आफ्टर द कोलिजन के बाद वो क्या होगा कि ये वाला नीचे की तरफ आएगा और ये इधर की तरफ उठ जाएगा, ये ऐसा, तो इसके अबाउट रोटेट होगा ओमेगा, यही होगा। तो इनिशियली तो मान लीजिए कि इसके पास इतना है m into g L g h, sorry h into L upon root two, a angular momentum है और इक्वल टू आई ओमेगा, तो उसी के अबाउट घुमा होगा। तो वहाँ से अगर देखेंगे तो m into L square by four, मतलब इन दोनों के लिए, और इंटू ओमेगा, तो वहाँ से अगर वैल्यू उसका लगाएँ तो हमें ओमेगा का वैल्यू मिल जाएगा, कंजर्वेशन ऑफ angular momentum. तो यहाँ पे मैं क्या करूँ बच्चों कि m into under root L initial equal to L final into L equal to, finally जब इसके लिए देखेंगे तो I m into L by two का होल स्क्वायर इंटू तीन ए होंगे इंटू, इंटू ओमेगा ये, तो एम से एम कैंसिल हो जाएगा, बाकी का अब, अ, under root g h into L over root two है और ये कितना हो जाएगा three by four into L square into omega, तो एल से एल कैंसिल हो जाएगा तो फोर हो जाएगा ऊपर, तो टू रूट टू हो जाएगा over three under root g h by L, ये आपका ओमेगा का वैल्यू आ जाएगा बच्चों। तो आफ्टर द कोलिजन के बाद इतना ऐसा आएगा, तो इसको आप लिख सकते हैं। ठीक है, अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखिए फटाफट, इसका बी पार्ट। इसमें क्या कर रहा है कि जब रॉड होगा वो कुछ इस तरह का अगर ये एम से ऐसा हिट किया तो पूछा है कि मिनिमम हाइट बताओ किस हाइट से छोड़ा जाए कि एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन हो जाए। तो अभी क्या हुआ कि ये ऊपर की तरफ जाएगा और ये टू एम वाले नीचे की तरफ आएंगे। अगर मतलब यहाँ से पहले ऐसे था, ऐसा देखिए पेन ऐसा है, तो पहले ऐसे से ऐसे हुआ, अगर जैसे ही ऐसे से ऐसे होगा तो फिर तो अपने आप को घूम ही जाएगा, अपने उसके स्टेट ऑफ inertia के चलते रोटेशन होना चाह रहा था और आगे की तरफ फॉल डाउन कर जाएगा। तो एक्चुअल में क्या होगा कि एम ये जो मास है इसको से ए और बी बोल देते हैं, तो ए वाला नीचे की तरफ आएगा कितना एल बाई टू, तो ए वाला ऊपर की तरफ जाएगा एल बाई टू, तो ये जितना ये लूज कर रहा होगा पोटेंशियल एनर्जी वो गेन कर रहा होगा, और साथ में जो मास एम चिपका हुआ है वो नीचे की तरफ आएगा तो वो पोटेंशियल एनर्जी रिलीज करेगा। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी मतलब इन दोनों के चलते ए और बी वाले के चलते तो कैंसिल हो रहा है, जो जो एक्सटर्नली जो आ रहा है, जो दूसरा एक बॉल आ रहा है मास एम का, वो उसके साथ अगर हो रहा होगा तो उसके चलते जो पोटेंशियल एनर्जी रिलीज करेगा उसी के चलते रॉड घूमेगा या जो सिस्टम है पूरा घूमेगा, आई ओमेगा स्क्वायर ऐसा बोल सकते हैं। तो change in potential energy equal to M G L by two into one by I, और moment of inertia के लिए जो निकाला था three by four M L square, ये वाला ही वही होगा क्योंकि M into L by two का होल स्क्वायर और एक कितने हैं ऐसा system M L square by four into omega, omega का स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चों, एच के टर्म में है ना इसीलिए इसको लेकर रखा है। तो यहां से आप देखेंगे टू रूट टू तो eight by nine, eight by nine G H, two root two का स्क्वायर एट हो जाएगा, थ्री नाइन और जी एच बाई एल स्क्वायर, तो ऐसा होगा। तो एल स्क्वायर एल स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा और फिर यहाँ से एम से एम कैंसिल हो गया, मास एम नहीं है वही है एम, और बाकी का आप एक आपका एल स्क्वायर तो कैंसिल हो ही गया। अच्छा उसी के टर्म में बताना है हमें, तो आंसर में ये थ्री से थ्री और एक बचा, तो बाकी का टू इंटू फोर ये हाई बाय करके निकल रहे हैं, तो बाकी जी भी एक है, हाँ, जी भी गया। तो वहां से एच का वैल्यू जो देखेंगे थ्री बाई टू एल, ये बच्चों आपको मिलेगा थ्री बाई टू एल का। तो ये बात समझ में आया, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं बी पार्ट वाले का उसका आंसर कि मिनिमम हाइट क्या होगा कि जिसके चलते वो पूरा रोटेट कर जाए, तो इतना होगा मिनिमम हाइट। चलिए अब नेक्स्ट देखिए, कह रहा है कि two block of mass 400 gram and 200 gram are connected through the light string going over a pulley which is free to rotate about its axis. The pulley has moment of inertia 16 into 10 अच्छा, is radius 2 centimeter and find a kinetic energy of the system as the 400 gram block falls through the 50 centimeter. तो डेटा एक बार चेक करना पड़ेगा, लास्ट में क्या बोला, 1.6 into 10 raised to the power 1.6 point six into ten raise to the power minus four है बच्चों। 1.6 point six into ten raise to the power minus four है। तो देखिए, इसमें क्या है कि इस तरह का ऐसा है, इसका 400 ग्राम है और उसके बाद ये 200 ग्राम है, ऐसा उसको छोड़ दिया। तो ऑब्वियस ये कि 400 ग्राम नीचे की तरफ़ आएगा और ये ऊपर की तरफ़ आएगा। तो करा कि जब 50 सेंटीमीटर नीचे आ रहा है, तब उस समय का बताइए kinetic energy of the of the system पूरे का। मतलब ये चार से ये नीचे आएगा तो ये भी कुछ ऊपर जाएगा और ये घूमेगा भी, इसीलिए इसका रेडियस दे रखा है टू सेंटीमीटर। तो इसका जब हम लिखेंगे मतलब कहानी कि मान लेते हैं कि इसको m1 बोल देते हैं और इसको m2 बोल देते हैं और यहाँ से t1 होगा और यहाँ से t2 होगा। तो जब इसकी कहानी लिखते हैं तो m1g minus T one equal to m one into A फिर यहाँ से T two minus T one अगर <coughs> इसके लिए अगर देखें तो T1 और T2 ऐसे लग रहा होगा। T1 वाला ज़्यादा होगा क्योंकि उधर कहीं घूम रहा है। moment of inertia है तो सीख लिए थे आप लोग आई बाई ए स्क्वायर और वहाँ से T two minus M two G equal to M two है। तो यहाँ से जब इसको ऐड करेंगे T one T one T two T two cancel होगा और M one minus G M two minus G तो 400 gram minus two hundred gram minus point four minus point two तो कितना हो जाएगा पॉइंट टू इंटू जी का वैल्यू दस ले लेते हैं। मास से यहाँ से एम वन एम टू तो point four plus point two plus sixteen upon sorry one point six into ten raise to the power minus four और दो सेंटीमीटर उनका रेडियस है तो दो सेंटीमीटर रेडियस का मतलब four into ten raise to the power minus four हो जाएगा इंटू ए ऐसा होगा। तो यहाँ पर इसका वैल्यू तो दो मिला और यहाँ पर छः हो जाएगा, ये फोर फोर कैंसिल हुआ तो पॉइंट फोर हुआ, तो यहाँ से इसका वैल्यू फाइनली वन ही मिला। तो ए का वैल्यू आपका बच्चों आया two metre per second square. अब आपके पास two metre per second square तो वेलोसिटी तो दूर है नहीं, तो थर्ड इक्वेशन लगा दीजिए, तो v square equal to u square शून्य है टू ए का वैल्यू आपका टू है और उसका डिस्टेंस कितना ट्रेवल कर रहा है पॉइंट फाइव, तो v का वैल्यू कितना आ जाएगा वहाँ से टू मीटर पर सेकंड ए भी, तो टू मीटर पर सेकंड से नीचे आया, टू मीटर पर सेकंड से ऊपर गया, और वो घूमने वाला जो कहानी है तो वहाँ से वो भी इसका ओमेगा लेकर आ जाते हैं, omega equal to v by r. Two है, रेडियस कितना है जीरो पॉइंट जीरो टू, तो उसको आप देखेंगे तो कुछ हंड्रेड आ जाएगा रेड पर सेकंड से। तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी निकल कर निकाल सकते हैं क्या, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा One by two m one v square plus one by two m two v square plus one by two I omega square. तो पूरे सिस्टम का यही होगा। तो वन बाई टू मास इसका ज़ीरो पॉइंट फोर का लीजिए, स्पीड वाइज तो दोनों सेम ही है, टू का स्क्वायर होगा, फिफ्टी सेंटीमीटर ही है ना या वन सेंटीमीटर, हाँ फिफ्टी सेंटीमीटर है तो फाइव सेंटीमीटर देख ले, हाँ फिफ्टी सेंटीमीटर है इस बार सही है, तो फाइव सेंटीमीटर को फिफ्टी सेंटीमीटर लिख देते हैं लोग। One by two into zero point two into two का square plus one by two one point six into ten to the power minus four, और यहाँ पर हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे तो वो होगा। तो फाइनली टू से टू कैंसिल होगा, टू से टू कैंसिल होगा, तो यहाँ से कितना हो गया पॉइंट एट और ये कितना हो गया पॉइंट फोर, और फोर फोर गया तो यहाँ से हो गया पॉइंट एट। तो कुछ इसका आंसर जो होगा सिक्स, तो नियरली टू जूल के आसपास उसका आंसर आपको मिलेगा बच्चों। अच्छा, तो ये है उसका वेलोसिटी निकालते समय कुछ रूट टू का कुछ तरह तो नहीं गया था। ओ ओ यहाँ पर देखिए, यहाँ पे क्या है कि वी स्क्वायर का जो वैल्यू है, इसीलिए गड़बड़ हो रहा है। वी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ से two into point five one, तो टू हुआ, तो वी स्क्वायर का वैल्यू है, तो वी का जो वैल्यू आएगा वो रूट टू आएगा। तो इसके चलते एक बार और हमें कैलकुलेशन देखना पड़ेगा बच्चों। तो यहाँ पर चलिए वेलोसिटी तो ऐसे इसका जो एक पार्ट और भी पूछा है, speed of the blocks at that instant is root two metre per second, यानी one point four one four F one point four metre per second से काम चला लीजिए। ओमेगा की जगह पे आप रूट टू अपॉन दिस, तो यहाँ से रूट टू को मल्टीप्लाई कर रही है ये चीज, रूट टू इंटू हंड्रेड होगा या रूट टू अपॉन टू भी होगा क्या, तो ऐसा होगा। तो मतलब कि हंड्रेड हंड्रेड बाई रूट टू आ जाएगा ओमेगा का वैल्यू। यहाँ पर एक करेक्शन कर लीजिएगा क्योंकि वी स्क्वायर का वैल्यू था टू, तो मैंने वी का वैल्यू उसको टू ले लिया, इसीलिए उसमें गड़बड़ी था। और इसमें अगर आप करेंगे तो वी स्क्वायर की जगह पर रेडीमेड आप यहाँ से टू ले सकते हैं, तो ज़्यादा गड़बड़ी नहीं होगा क्योंकि फॉर्मूला उसी फॉर्मेट में लिखा गया है। तो तो वी स्क्वायर का value one by two into point two into two हो जाएगा और one by two into point four into two हो जाएगा और one by two I one point six into ten raise to power minus four, और ओमेगा का वैल्यू भी कितना था बच्चों, हंड्रेड बाई रूट टू, तो ten raise to the power ten raise to the power four by two.
तो इसको जब आप देखेंगे तो टू से टू टू से टू कैंसिल हो गया और यहाँ पर पॉइंट सिक्स आया और वहाँ पर आप जब देखेंगे तो ten to the power minus four, one point six upon four, तो जीरो पॉइंट फोर, तो कुछ वन जूल आएगा। पहले कितना आ गया था? दो जूल, क्योंकि वो डबल हो गया था, इसलिए ऐसा एक कहानी बन, वो ऐसा बन गया। ठीक है बच्चों, तो ये बात समझ में आपको आया होगा। अगर समझ में आया तो इसको आप चाहे तो फटाफट लिख सकते हैं। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 66। कर a pulley shown in a figure has a radius 20 centimeter and moment of inertia is 0.2 kg meter square. The string is, uh, going with the attached to the one end of the, uh, vertical spring of a spring constant fif-, 50 Newton meter is fixed from below and support of, uh, 1 kg mass at the other end. The system is released from the rest from the spring and uh, at its natural end. Find the speed of the block when the it has descending through the 10 centimeter. तो descending through the 10 centimeter जब हो रहा है तब का स्पीड बताना है। तो पहले देख लें कि इसमें स्ट्रेच कितना हो रहा है, मतलब तो नहीं है कुछ, लेकिन फिर भी चेक कर लेते हैं कि x equal to M G. भाई ये क्या होगा कि एम जी इधर की तरफ आएगा और के एक्स ऐसा होगा, मैक्सिमम स्ट्रेच अगर हो रहा होगा तो। तो खैर उसको जल जाने में भी मतलब पुली को एक तरह को एब्सेंट मान ले, तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा 10, क्योंकि उसका मास कितना है 1 के जी, और अपॉन 50 करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा 0.2 मीटर, मतलब 20 सेंटीमीटर तक जाएगा। तो खैर बच्चों चेक करने के लिए था कि वो हुआ तो ऐसा कितना हुआ। तो अभी देखते हैं कि इसमें से क्या-क्या हुआ होगा कि जब 10 सेंटीमीटर पर हुआ होगा तब तो, लेकिन उससे के पहले हम एक्सेलरेशन निकाल लें। तो एम जी ऐसे लगेगा, टेंशन टी ऐसे लगेगा, 1 कह लीजिए, और यहाँ पर कुछ टी टू होगा। तो इसको जब लिखेंगे तो M G minus T one equal to M A, एक ही किलो का है ऐसे तो, T one minus T two equal to moment of inertia उसका गिवन है। The pulley shown in a figure moment of has a radius 2 and moment of inertia 0.2। ठीक है, तो I A over R square given है और T two equal to K X ऐसा होगा। तो इसको जब ऐड करेंगे तो T one T one T two T two cancel हो जाएगा और एम जी का वैल्यू अगर देखेंगे तो 10 हो जाएगा। यहाँ से मास ए है और इसमें देखेंगे तो M plus I by R square plus यहाँ से के एक्स, तो के का वैल्यू है 50 इसी में मिलेगा 50 इंटू एक्स का वैल्यू था 10 सेंटीमीटर, तो 0.1, तो यहाँ से 5 हो गया 50 सेंटीमीटर, तो नहीं 50 है, 50 इंटू पॉइंट वन तो 5, इधर आ गया 5। और यहाँ पर मास के लिए अगर देखेंगे तो इसका 1 है, और moment of inertia का वैल्यू अगर देखिए तो 0.2 है, और रेडियस का वैल्यू कितना है 0.2, तो 0.2 का स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा, ये मिलेगा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, अ, पॉइंट टू का मतलब होगा वन बाई फाइव, तो 5 उधर गया, तो ए का वैल्यू आपका बच्चों आ गया five by six metre per second square, ऐसा होगा। तो पूछा है कि एट अ मोमेंट आपको उस समय बताना है कि ए का वैल्यू फाइव बाई सिक्स है, एक्सेलरेशन आ गया जो हमें चाहिए था, और उसका वेलोसिटी बताइए क्या होगा। Find the speed of the block when it has descending through the 10 centimetre. तो ठीक है, तो हम यहाँ से v इक्वल टू अगर फाइव बाई सिक्स है, अगर उसका, अ, वैल्यू अगर लगाते भी हैं v स्क्वायर अगर थर्ड इक्वेशन, तो u square equal to five by six into that thing is point five one. तो अगर थर्ड इक्वेशन लगाते हैं तो v square equal to u square plus two A S, तो v का value under root two into point five into S, S का वैल्यू है पॉइंट फाइव और इसका a का वैल्यू था फाइव बाई सिक्स। तो ये भी under root, uh, five by six को अगर आप देखेंगे तो कुछ उतना ही आएगा, पॉइंट एट के आसपास का है या पॉइंट एट है, हाँ कि सिक्स एट या फोर्टी फोर, तो सिक्स मतलब उससे थोड़ा कम ही रहेगा, कुछ पॉइंट फाइव के ही आसपास ये भी मिलेगा, लेकिन एग्जैक्ट नहीं मिल रहा है, उसमें फ्रैक्शन में मिलेगा। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप इसका, अ, एनर्जी वाले भी मेथड से भी अगर जाएँगे तो भी वो आसानी से दे देगा। क्या होगा कि भाई ये एनर्जी जो इसको स्पीड कहाँ से मिल रहा है, जो पोटेंशियल एनर्जी रिलीज हो रहा है और बाकी का ये काइनेटिक एनर्जी में बदल रहा है और रोटेट कर रहा है और यहाँ से स्ट्रेच कर रहा है, मतलब एक पोटेंशियल एनर्जी रिलीज हो रहा है तो काइनेटिक एनर्जी का पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रहा है, ये घूमना चालू कर रहा है और वेलोसिटी हो रहा है। तो अगर हम अगर एनर्जी कंजर्वेशन भी कराएँगे तो आसानी से आपको मिल जाएगा। उसमें क्या होगा कि मान लीजिए कि स्ट्रेच हो रहा है 10 centimetre M G X, block का स्पीड निकालना है half M V square, moment of inertia होगा one by two I omega square plus, uh, half K X square, ये सब चीजें मिलेगी, मिलेंगे। तो तो वन बाई टू एम इसका वैल्यू वन है, वी स्क्वायर पता करना है, ओमेगा इसका था one point six into ten raise to the power minus four, तो v equal to omega r होता है, तो, तो चाहे तो वी स्क्वायर बाई आर ही कर दीजिए, v square by r square, और आर का वैल्यू था पॉइंट टू, तो पॉइंट टू का वैल्यू अगर करेंगे या टू, अ, ट्वेंटी सेंटीमीटर है, ट्वेंटी सेंटीमीटर ही है ना, एक बार चेक कर लिया जाए, हम्म, ट्वेंटी सेंटीमीटर है। और moment of inertia है, moment of inertia कितना है यहाँ पर जीरो पॉइंट टू, हाँ जीरो पॉइंट टू ही लिया था, पिछले वाले क्वेश्चन का था वन पॉइंट सिक्स। देखिए अभी गड़बड़ होने लगता सब कुछ सही करते हुए, जीरो पॉइंट टू और v square over r square, तो जीरो पॉइंट टू का square plus one by two I is fifty और यहाँ से जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर। तो इसमें देखेंगे तो वन बाई टू को तो पहले ले लीजिए यहाँ से, तो वी स्क्वायर बचा जीरो पॉइंट टू, एक ऐसा हुआ तो ये कितना हो जाएगा फाइव वी स्क्वायर, और यहाँ से करेंगे तो फिफ्टी इंटू पॉइंट फाइव, अच्छा ये तो अलग मामला है इनका, ट्वेंटी फाइव मतलब ये ऐसा होगा कि, अ, जीरो पॉइंट जीरो वन और तो पॉइंट टू फाइव। और एम जी एक्स की जरा कहानी देखें तो मास इधर वन चल रहा था, जी का वैल्यू दस लिया और एक्स का वैल्यू आपने पॉइंट वन लिया, तो इधर से वन हो गया, तो ये कितने हो गए पॉइंट सेवन फाइव, सॉरी मतलब वन होगा, one minus point two five is point seven five ऐसा। और इधर कितना क्या मिल रहा था थ्री बाई मतलब v square plus five v square, तो six v square by two, तो थ्री वी स्क्वायर, तो वी स्क्वायर का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों पॉइंट टू फाइव, तो वी स्क्वायर टू कितना हो गया पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड। तो ये आपका आसानी से निकल कर आ गया, तो एकदम एग्जैक्ट मिल गया वो, वहां पर थोड़ा था, पर था, तो जाने दीजिए, इसको अगर यूज करना है तो इसको करिए, नहीं तो आप उसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से इसको फटाक से लिख लीजिए बच्चों, और फिर उसके बाद ये चीज़ आप लिख लीजिए पॉज करके, ठीक है। तो बच्चों आज के लेक्चर में इतना ही, आज के क्वेश्चन जितने भी उसमें करा पाए करा पाए। नेक्स्ट में अगर हम चलेंगे तो वहाँ पर अगर मैं देख पा रहा हूँ कि अभी आज कितना था, आ, कुछ सिक्सटी सिक्स तक किया, उसके बाद सिक्सटी सेवन से वहाँ पर रोलिंग वगैरह का कुछ एक दो देख रहा हूँ कि मीटर और एनर्जी कंजर्वेशन का है, वहाँ से तो वो सब होगा ही होगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट अगर, अगर हम आगे जाएंगे और तो, तो आगे हम, अ, उसके torque वगैरह या जो रो-, प्योर रोलिंग के जो क्वेश्चन है उसमें देखेंगे, जो ट्रांसलेशनल मोशन और उसके लिए आता है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Thanks for your time.